ये अगली तस्वीरे जो आपके सामने आएंगे उससे देखर आप भी हैरान रह जाएंगे तो ये तस्वीरे है कोप्रा के बच्चों की अब ये एक्स्क्लूजिव तस्वीरे देख पारे हैं सिर्फ फॉस्ट इंडिया नियूस पर आपको बतारी के तस्वीरे उस वक्त की है जब कोप्रा की ये बच्चे अंडे से निकल रहे हैं सांपों की कई प्रजाती हैं और इनमें सबसे खतरनाख है किंग कोप्रा की प्रजाती कोब्रा के जहर को लेकर दुनिया भर में तमाम कहानिया हैं और उनमें से ज्यादतर सही भी है हम आपको आज कोब्रा के एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं बलकि दो दर्जन से ज्यादा बच्चों को दिखा रही है यह समय उस वक्त की लाइव तस्वीरे हैं जब यह बच्चे अंडों से बाहर निकल रहे हैं यह तस्वीरे आप फर्स इंडिया न्यूस पर देख सकते हैं, एक्स्क्लूदिव तस्वीरे हम आप तक पहुंचा रहे हैं कोब्रा सांप के बच्चे जोदपूर के कबीर नगर में सित्व एक फैक्टरी में दिखे, हालां कि जिस वक्त हमारी टीम वहां पर पहुंची तो वहां कोब्रा नहीं था लेकिन कोब्रा अपने अंडे जरूर छोड़ गया था, इतनी बड़ी संख्या में कोब्रा को देख कर कोई भी कांप जाएगा लिहाजा लोगों ने तुरंट सांप पकड़ने वाले एक्सपर्ट्स को इस बात की सूचना दी एक्सपर्ट्स तुरंट मौके पर पहुंचे और सभी बच्चों को एक जार में खटा कर लिया कोब्रा के बच्चे अंडे से निकलते ही तेजी से इधर उधर आने जाने लगे लेहाजा टीम ने उन्हें फोरन पकड़ कर जार में बंद कर दिया आपको बता दें कि कोब्रा के बच्चे जनम से ही शिकारी होते हैं और अपनी देखवार खुद ही करते हैं एक्सपर्ट्स की टीम ने कोब्रा के बच्चों को पकड़ कर जंगल में छोड़ने की तैयारी कर ली है यह हम आपको ये भी जानकारी देना चाहेंगे कि कोब्रा जितना जहरीला होता है उसका जहर भी उतना ही कारकर होता है दरसल हर साम्प के जहर के लिए अलग-अलग वैक्सिन बनाई जाती है और यह वैक्सिन उसी साम्प के जहर से बनाई जाती है लिहासा अगर आपको अपने घर के आर्प आसपास कोई साम दिखे कोई भी जहीला जे तो तुरंट वनवी भाकी टीम को सूच ना दे कोब्रा साम तो नहीं दिखाई दिया लेकिन उसे कोब्रा के 20-25 अंडे दिखाई दे दिये हैं जिन में से बच्चे निकलने ही वाले थे ऐसे में तोहीद ने जो ही अंडों से कोब्रा के बच्चे निकले उन्हें पकड़ कर एक डिब्बे में डाल दिया अब उन्हें जंगल में छोड़ा जाएगा तो आपको बता दे कि हम ये तस्वीरे जो आपको दिखा रहे हैं एक्स्क्लूजीर तस्वीरे सिर्फ फर्स्ट इंडिया न्यूस पर ये तस्वीर उस वक्त की है जब कोब्रा के बच्चे अंडे से निकल रहे